यदि आपके प्रेमी या प्रेमिका या पति या पत्नी के साथ आपकी दूरियाँ बन गई हैं, यानी कि आपका जो रिश्ता है वो समाप्त होने वाला है या समाप्ति के कगार पर है और आप अपने रिश्ते को बचाना चाहते हैं, तो आज का वीडियो अंत तक जरूर देखें। आपको एक ऐसा उपाय बताएँगे जिसको करने से निश्चित तौर पे आपको लाभ मिलेगा। आपको कुछ सावधानियों का ध्यान रखना पड़ेगा, वो सब कुछ हम इसी वीडियो में आपको बताएँगे। आपको चार पर्चियां इसमें दिख रही हैं और एक बर्तन के अंदर आपको पानी डाला हुआ दिख रहा है और जिसके अंदर हमने सिंदूर डाला है। आप भी पहले सिंदूर, हल्का सा सिंदूर डाल देंगे पानी के अंदर। उसके बाद आपको 100 पर्चियां बनानी है। हम आपको चार पर्चियों में ये करके दिखाएंगे। आपको 100 कुल मिलाकर पर्चियां बनानी है। सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है। ये यहाँ पर आ गया आपका नाम और जो दूसरा व्यक्ति उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा, दूसरे व्यक्ति का नाम यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद दोनों पर्चियों को आपको मिलाना है, मोड़ना है और पानी के अंदर ऐसे डाल देना है। पानी कौन सा? जिसमें सिंदूर आपने मिलाया हुआ है। आप पहले ही 100 पर्चियां बना लें, उसके बाद उपाय शुरू करें, क्योंकि अगर आप साथ-साथ पर्चियां बनाते जाएंगे तो आपको गिनती भी ऐसा हो सकता है कि आप गिनती भूल जाएं। इसीलिए पहले 100 पर्चियां ले लें। 50 पर्चियों पर आपका नाम आएगा, 50 पर्चियों पे दूसरे व्यक्ति का नाम आएगा। ठीक है जी, यहाँ पर आपने नाम लिख दिया है, दोनों को मिला दिया है और पानी के अंदर डाल दिया है। तो यानी कि कुल मिलाकर आपको 50 जोड़े बनाने हैं नामों के। 50 में आपका नाम होगा, 50 में उनका नाम होगा। जैसे ही इसमें आप डाल देंगे, अब आपको दो गेंदे के फूल लेकर आने हैं। गेंदे के दो फूल इसके अंदर आपको डाल देने हैं और साथ ही साथ दो मीठी चीजें, गुड़ भी ले सकते हैं या कोई मिठाई ले सकते हैं, याद रखिएगा उसका भी जोड़ा होना चाहिए, यानी कि दो होने चाहिए, और इसके अंदर मिला देंगे। जैसे कि हमने बताया कि यह उपाय सभी राशि के लोग कर सकते हैं, मगर लाभ कुछ ही लोगों को इसमें मिलेगा। आगे उपाय में क्या करना है वो हम आपको बताएंगे। पहले ये समझ लीजिए किन किन लोगों को इसमें लाभ मिलेगा। उन्हीं लोगों को लाभ मिलेगा जिनके ग्रह नक्षत्र इस उपाय के साथ सटीक बैठ जाएंगे, क्योंकि हर व्यक्ति का जन्म का समय अलग होता है और जन्म का स्थान भी अलग होता है। इस वजह से कि होता क्या है, सबके जो समस्या है उनके उपाय भी अलग-अलग होते हैं। तो जिनके नक्षत्र इस उपाय के साथ सटीक बैठेंगे उनको निश्चित तौर पे इसमें बहुत जल्दी लाभ मिलेगा। और जिनके नक्षत्र सटीक नहीं बैठेंगे और वो उपाय करना चाहते हैं अपने नक्षत्रों के अनुसार, तो क्या करना है, ये एप्लीकेशन होती है, बिल्कुल व्हाट्सएप जैसी एप्लीकेशन है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए अपने फ़ोन पर, जिसका नाम है Telegram. इसको आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे, आपको हमारा ग्रुप सर्च करना है। सर्च यहाँ से करना है आपको, यहाँ पर लिखेंगे हमारे यूट्यूब चैनल का नाम, जिसका नाम है KagazPar Totke। इसको आप जैसे ही सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। 1700 से अधिक लोग जुड़े हैं। यही ग्रुप आपको ज्वाइन करना है। उसके बाद आपको जैसे ही आप ज्वाइन कर लेंगे आपको हमारा मैसेज अवश्य आएगा। जिन जिन लोगों के लाभ, जिन जिन लोगों को इसमें लाभ मिलता है उनके भी मैसेज आपको इसमें देखने को मिलेंगे।
जैसे ही आप जुड़ेंगे आपको हमारा मैसेज अवश्य आएगा और आपकी समस्या के अनुसार आपको उपाय बताएँगे। अब जैसे कि हमने आपको इसमें बताया कि आपको पर्चियां डालने के बाद दो पत्ते गेंदे के फूल के डालने हैं और साथ ही साथ दो मिठाइयां इसमें डालनी है। अब आपको इसको ढक देना है। ये उपाय आप किसी भी दिन कर सकते हैं और किसी भी समय कर सकते हैं। मान लीजिए आपने रविवार को ये उपाय शाम को चार बजे करा, तो अब आपको अगले दिन यानी कि सोमवार के चार बजे तक इसको ढक के रखे रहना है घर पर ही, यानी कि ढक के रख दीजिए। अब इसमें आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है पूरे चौबीस घंटे तक, यानी कि चार बजे शुरू कराए तो अगले दिन के चार बजे तक आपको इसको नहीं छेड़ना है, बस ढक के रख देना है। चौबीस घंटे से एक मिनट भी कम नहीं होना चाहिए, भले ही ज़्यादा अवश्य हो जाए। अब क्या करना है, चौबीस घंटे के बाद आपको इसको लेकर जाना है बाहर, कोई साफ सुथरी सी जगह हो जहां पर आपको कोई ना देख रहा हो, वहां पर लेके जाइए और इसको उड़ेल कर आ जाना है। उड़ेल कर आ जाना है और घर की तरफ आ जाना है। कोई भी साफ सुथरी जगह है, घर के मंदिर, घर के आसपास जो मंदिर है वहां पर आप जाइए, उसके आसपास आपको कोई ना कोई ऐसी जगह मिल जाएगी जहां पर आप ये क्रिया कर सकते हैं। याद रखिएगा, किसी को बताकर ये उपाय नहीं करना है, अकेले में ही ये उपाय करना है। अब कई लोग कहें, कहेंगे कि हम यहाँ पर नाम नहीं लिख सकते हैं पर्चियों में, तो इसीलिए हमने आपको बोला कि आप हमारे Telegram पर जुड़िए, आपको निश्चित तौर पे हम आपकी सुविधा के अनुसार भी उपाय बताएंगे। तो इस उपाय को आप करके देखें, निश्चित तौर पे इसमें आपको लाभ मिलेगा। यदि कोई आपका सवाल है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमसे कमेंट में भी पूछ सकते हैं और साथ ही साथ Telegram पर भी आकर पूछ सकते हैं। यहाँ तक वीडियो देखा आपने, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।